तो आ रही हूँ अरे सूलियो तुम क्या बाद है आज तुम बहुत दिनों की बाद यहां आए हो हेलो आइंटी आप कैसी है क्या नोबिता घर पर है वो उपर अपने कमरे में है पढ़ाई कर रहा है तुम अंदर आजाओ तुम बहूँ अइंटी आज आज आप बहुत सुन्दर लग रही है थांक्यू कैसे हो नोबिता क्या तुम्हें मुझसे कोई काम है सुन्यो ऐसे कोई बात नहीं है क्या तुम इसे पढ़ना चाहोगे नोबिता मैं inappropriate मैं दोरा एक्स भिलाया हूँ आराम से पढ़ो और खाओ क्या सच में? सच में नोबिता अरे बाम बसा आ गया तेसी है मैं मुसीबत में फच गया हूँ मुझे तुम्हारी मदद चाहिए देखो नोबिता मैं ये चाहता हूँ कि जियान कल के बेसबॉल मैच में ना खेले मुझे पदा था मैं बेना मतलब के कुछ भी नहीं करते मैं रिक्वेस्ट करता हूँ लेकिन जियान ही क्यूँ? वो एस ये क्यूंकि जियान अपनी टीम का एस पिचर और काप्टन है हाँ, तुमने सही कहा मैं टीम का Ace Pitcher और Captain बनना चाहता हूँ तुम Ace Pitcher और Captain बनना चाहते हो लेकिन त्यों सुनी हो मेरी एक Relative है टमोमी और सच में वो बहुत सुन्दर है नोबिता तुमने उसे इंप्रेस करने के लिए बोल दिया कि तुम अपनी टीम के Ace Pitcher और Captain हो तुमने ऐसा कहा? हाँ, वो कल मेरे साथ मैच देखने जाएगी नोबिता मैं उसे सच नहीं बता सकता और अगर मैंने जियान को कुछ बताया तो वो मेरी बहुत पिटाई करेगा इसमें भी कोई पूछने की बात है इसलिए मैं तुमसे मदद मागने आया हूँ तुम ये Comic Book पड़ो नोबिता तुम ये सारे डोरा के खालो प्लीज मेरी मदद करो जो रिमोन हम इसकी मदद कर सकते हैं न जियान ने आज तक सिर्फ एक बार ही गेम मिस किया है वो भी उस दिन जब वो गाने की प्राक्टिस कर रहा था नोबिता आइडिया हम उसे एक सिंगिंग कामपेटिशन में भेजेंगे पर उसका गाना सुनेगा कौन अब क्या करें वो तुम दोनों मुझ पर छोड़ दो लेकिन कोई पैसे लेकर भी उसका गाना नहीं सुनेगा सबसे पहले मैं एक डोम बनाऊंगा दोरेमान ये क्या है एक बात और नोबिता कोई भी इसके बाहर से अंदर नहीं देख पाएगा सच में अब इसके बात क्या होगा दोरेमान प्लानेटेडियम ये सब क्या हो रहा है मैं चुरू अरे ये को सुवर असलिंग है ये को असली लगती है वो इसके नोबिता ये असली त्री डामेंशनल लिमिट को प्रोजेक्ट करता है तुम्हारे सामने पिछले साल का समर टूर्णमेंट चल रहा है क्या ये पिछले साल का समर टूर्णमेंट है और इस राय को घुमाते ही वाओ फिरे मेंशनल अरे ये तो इजिप्ट है अगर मैंने किसी सिंगिंग प्रोग्राम की इमिज को प्रोजेक्ट किया तो उसके बाद जियान अपने आपको रोक नहीं पाएगा लेकिन डोरे मॉन इसका साइस तो बहुत छोटा है हम लोग पकड़े जाएंगे उसके चिंता मत करो डूम की बड़ा होते ही इमिज का साइस भी बड़ा हो जाएगा हमें बस एक बड़ा एरिया चाहिए होगा बीसबॉल ग्राउंड के सामने वाली जगा कैसी रहेगी डोरे मॉन हाँ वो जगे बिल्कुल सही रहेगी लेकिन वहाँ तो हमें उसका गाना सुनना पड़ेगा ये तू है कितनी भी तेज आवाज हो वो दोम के बाहाँ नहीं निकल पाएगी फिर तो कोई प्राब्लम नहीं बहुत अच्छे डोरे मॉन कल वो मैच नहीं खेलेगा अब मुझे किसी का डर नहीं है एक सिंगिंग कॉम्पेटिशन तुमने मुझे कहा धाना तुम जाना चाहते हो जियान फिर कभी चलेंगे आज मेरा एक important मैच है क्या लेकिन तुम्हारे फैंस तुम्हारा इंतिजार कर रहे है हाँ जियान सच में क्या तुम सबको अपना गाना नहीं सुनाना चाहोगे लेकिन मेरा तो आज बेसबॉल मैच है क्या अपने फैंस को ऐसे ही छोड़ दोगे कौन सी शीज ज़ादा ज़रूरी है, बेसपॉल या सिंगिंग हाँ, सही कहा, सिंगिंग ज़ादा ज़रूरी है ये हुई ना बात हाँ, तुम सब के आइडल हो अब जर्दी चलो जियान तुम इसकी मदद से सीधा स्टेच पर बहुन सकते हो जियान हाँ, मैं जाता हूँ अरे वाँ, ये तो शांदार है क्या ये सब मेरे ही फैंज है सब्पी जियान, और ये सब तुम्हारे गाने का इतिजार कर रहे है वाँ, मैं इसके लिए तयार हूँ डोरे मॉन आप सभी लोगों का इतिजार करने के लिए शुक्रिया आपका इतिजार खत्म हुआ अब फेमस सिंगर जियान आपको अपना गाना सुनाएंगे तो फ्लीज ब्रैकम कीजिए, मिस्टर जियान ओ, थैंक यू मैं हूँ, जियान काम पूरा हो गया नोगता अब तुम जाकर ये बाप सुनियों को बता सकते हो अब ये गाता हूँ अब क्या हुआ मैं अपने फैंस के सामने ऐसे कपड़े नहीं पहन सकता मुझे अच्छे कपड़े चाहिए डोरे मौन ठीक है, समझ किया अब मैं इसे यूज़ करूँगा एक सिंगर ऐसा ही दिखना चाहिए तुम सब तयार हो ना सुनियो, अपनी पहली बॉल पर उसे आउट कर देना तुम चिंता मत करो मैं अपनी टीम का एस पिचर और कैटन हूँ अब मेरा कमाल देखना मैं आच तुम्हें ही जीजना है ठीक है, गेम शुरू करते है सुनियो कितना खुश है आच के मैच में जीजन नहीं खेल रहा इसलिए सुनियो के चिंग कर रहा है तुम्हारा मतलब सुनियो एक रेगिलर पिचर नहीं है मेरी आवाद सुनके सब हो जाते हैं मद्रिहो अब जीजन कितना खुश है और अब मैं आप सबको अपना नया गाना सुनाओंगा जिसका नाम है डंप्लिंग्स ओफ़ गर्ल्स लव अरे ये क्या है अब क्या करूँ मेरे पस इसके लिए भी एग्यादित है शाउंस टेंट ट्रंस रिसीवर बहुत पढ़िया बहुत पढ़िया च्यान ऐसे ही घाते रहो जी आन जी आन यही तो मैं सुनना चाहता था क्या तुम लोग तयार हो मैं तु ठक गया यह लो पकड़ो नोगी ता अरे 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 चली गई अरे ये तो नोबिता है यही तो मैं सुनना चाहता था यह है अरे नहीं यह क्या कोई बचाओ मुझे अरे तो बताईए आपको मेरा गाना कैसा लगा इनका ये पिचर बहुत अच्छी बॉल फेकता है क्या हमेशा सुनियो ही सबसे पहले बैटिंग करता है नहीं सबसे पहले तो जियान बैटिंग करता है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है बॉल टेक योर मेर्ट मैंने तुमसे कहा था ना मैच बहुत मज़िदार होगा ये तो बहुत बोरिंग है मैं भूर जा रही हूँ सुनियो बाइट मेरी बात सुनो रुख जाओ अरे जल्दी करो बॉल फेको हाँ अभी फेकता हूँ ये सब क्या हो रहा है भागो तुमने सारे गाने का लिए जियान ये क्या हो रहा है मैं हूँ जियान मैं हूँ बड़ा ताकतवर मेरा गला है बहुत सुरीला दोरे मौन इसे जल्दी जी करो मैं कोशिश कर रहा हूँ जल्दी करो डोरे मौन अब हम इसे और नहीं सुन सकते मैं हूँ बड़ा ताकतवर मेरा गला है बहुत सुरीला